और मेरे देश के नौजवानों कैसे हो आप सब तो दोस्तो आज हम बात करेंगे ऐसी आठ अपकमिंग बाइक्स के बारे में जो इस साल 2020 में लॉंच होने वाली है बाकी दोस्तो ये बाइक्स पहले ही लॉंच हो जाती लेकिन कोरोना वायरस के कारण इनका लॉंच डिले हो र इसके सामने आपको round shaped LED headlamp मिलता है जैसा कि आपने हसक वरना में देखा होगा उसी से मिलता जुलता headlamp इसमें आपको मिलता है और पीछे आपको LED टेल लाइट मिलेगी और चारो ही indicators इसमें आपको LED indicators मिलेंगे जो इस बाइक के लिए best in segment रहेंगे दोस्तो अगर comfort की बात क करें तो इसमें आपको unibody single seat मिलेगी जो की काफी spaceful भी है और आपका sitting posture भी इसमें upright रहेगा तो आपको किसी भी तरह का back pain नहीं होगा इसलिए आप आराम से 3-4 गंटे की ride इस bike पर कर पाओगे बाकि सामने आपको telescopic suspension मिलेगा यहाँ पर आपको USD folks दिख रहे होंगे लेकिन जब यह bike Indian market में आईगी तो price cutting करने के लिए इसमें telescopic suspension लगाया जाएगा और पीछे आपको monoshock suspension मिलेगा दोस्तो instrument console इसमें आपको fully digital मिलेगा जो देखने में भी काफी बढ़िया है और आपको सारे basic features इस console में मिल जाएंगे engine displacement की बात करें तो इसमें आपको मिलता है 149cc का single cylinder 4 valve liquid cooled FIDOHC engine जिसका maximum power होगा 20 bhp का और maximum torque होगा 18 newton meter का और number of gears इसमें आपको 6 मिलेंगे दोस्तो price की बात करें तो इसका expected price है 130,000 x showroom Delhi और September end तक Honda अपनी CB150R को इंडियर मार्केट में launch कर देगी बाकि आप comment करके बताओ कि आपको Honda CB150R कैसी लगती है दूसरे नंबर पर आती है Yamaha XSR 155 दोस्तो इस bike काना काफी लोग बे सबरी से इंतजार कर रहे हैं क्योंकि ये bike एक anti-cruiser bike में आती है जिसकी वजह से इसका जो looks है वो काफी premium style इस bike को देता है दोस्तो इसके सामने आपको LED headlight मिलती है जो की काफी bright है और पीछे आपको round shaped में LED tail light मिलती है जो देखने में भी काफी stylish लगती है और हर बार की तरह इस bike में भी आपको bulb indicators मिलेंगे क्योंकि Yamaha का हमेशा से motive रहा है कि वो अपनी small segment bikes में bulb indicators ही देते हैं दोस्तो seat इसमें आपको काफी comfortable और spaceful मिल जाती है और इसका sitting posture भी straight और relaxed है तो आपको किसी भी तरह का back pain नहीं होगा और इसमें आपको round shaped में digital instrument console मिलता है जो एकदम unique और premium style इस bike को देता है और इस console में आपको सारे basic features भी मिल जाएंगे दोस्तो suspension की बात करें तो सामने आपको telescopic suspension मिलेगा USD folks इस bike में आपको नहीं मिलेंगे क्योंकि price cutting करने के लिए Yamaha company इसमें telescopic suspension देगी और पीछे आपको monoshock suspension मिलेगा इंजन की बात करें तो इसमें आपको मिलता है 155cc का single cylinder 4 valve liquid cooled FIBS6 engine जो maximum power generate करेगा 19.3bhp का और maximum torque generate करेगा 16Nm का और आपकी safety के लिए इसमें आपको single channel ABS मिलेगा और पीछे आपको RLP sensor भी मिल सकता है दोस्तो इसका expected price है 1,40,000 X showroom Delhi और September में इसकी pre booking start होगी और October में ये bike Indian market में launch हो जाएगी तीसरे नंबर की upcoming bike है Zontes की तरफ से आने वाली U125 जैसे कि आप सभी को पता होगा कि Indian market में new new companies आ रही है तो ये भी उन में से एक है जो इस साल इस bike को उतारने वाली है दोस्तो इसका सामने का design एकदम unique और premium है जो शायद ही आपको और दूसरी bike में देखने को नहीं मिलेगा इसके सामने आपको दो LED headlight मिलती है जो काफी aggressive look इस bike को देती है और पीछे आपको LED tail light मिलेगी और चारो ही indicators इसमें आपको LEDs मिलेंगे दोस्तो instrument console इसमें आपको fully digital मिलेगा जिसमें आपको सारी information मिल जाएगी दोस्तो comfortability के मामले में ये bike काफी तगड़ी है इसमें आपको splitted seat मिलती है जिसकी cushioning up to the mark है और इसमें आपको single piped handle मिलेगा जिसके कारण आपका sitting posture upright होगा और आपको किसी भी तरह का back pain और shoulder pain नहीं हो आपको usd fork suspension मिलेगा और पीछे आपको monoshock suspension मिलेगा बाकी अगर बात करी जाए engine specs की तो इसमें आपको मिलता है 124.5 cc का single cylinder 4 valve liquid cooled DOHC BS6 engine जो max power produce करता है 12.2 bhp और max torque generate करता है 10 newton meter का बाकी अगर breaking की बात करें तो इसमें आपको dual disc मिलेगा और single channel ABS के साथ ये bike Indian market में launch होगी अगर बात करें इसकी pricing की तो इसका expected price है 110,001 showroom Delhi और festival season में ये bike Indian market में launch हो जाएगी 4th number पर आती है Aprilia RS 150 दोस्तो ये bike Aprilia बहुत पहले ही launch कर देती लेकिन COVID-19 के कारण इसका launch delay हो गया था लेकिन अब बहुत ही जल्द ये bike Indian market में आने वाली है दोस्तो लुक्स इस bike का काफी तगड़ा है ये एक full fade bike है जो इस segment में Yamaha R-on 5 version 3 को काफी तगड़ा मुकाबला देगी क्योंकि हर angles ये bike एक sporty appearance show करती है इसके front में आपको triple halogen headlamp मिलता है और corners पर LED DRLs मिलते हैं जो इस bike को एक premium look देते हैं और rear में आपको LED tail light मिलेगी और इसमें आपको LED indicators नहीं मिलेंगे इसमें आपको bulb indicators मिलेंगे बाकी riding posture इस bike का थोड़ा aggressive है तो हो सकता है कि 3-4 गंटे की ride के बाद आपको back pain होने लगेगा लेकिन rider और pillian seat दोनों का ही comfort best in class है दोस्तो सामने आपको USD fork suspension भी मिल सकता है या फिर company price cutting करने के लिए telescopic suspension देगी इसलिए मैं इस मामले में 100% sure नहीं हूँ लेकिन पीछे आपको mon shock suspension मिलेगा दोस्तो 149.5 cc का engine इसमें लगाया गया है जिसका power है 18 bhp और torque है 14 newton meter का तो 150 cc के हिसाब से काफी बढ़िया power इसमें मिल जाती है बाकी ये bike November end में launch होने वाली है और इसका expected price रहेगा 1,45,000 X showroom Delhi बाकी आप comment करके बताओ कि अगर ये bike Indian market में launch होती है तो आप इसक करोगे की नहीं फिफ्ट नंबर की upcoming bike है husk वरना 108 billion 200 और width billion 200 दोस्तो इस साल husk वरना की 250 cc segment में काफी बढ़िया sales हुई है और एक तरीके से ये भी कह सकते हैं कि KTM Duke 250 से जादा husk वरना 250 की sales हुई है और अब company ने confirm plan बना लिया है कि वो 200 cc segment में भी husk वरना को Indian market में उतारें और इसकी test drive लेते समय इसको sport भी किया है तो इसका मतलब ये bike बहुत ही जलत launch हो जाएगी जोस्तो गाड़ी का looks and design total 250 cc से similar रहेगा बाकि new colors के option आपको 200 cc segment में देखने को जरूर मिलेंगे बाकि आपको same front में round LED headlight मिलेगा और पीछे आपको LED tail light मिलेगी और seat comfort भी इस bike का का साफी बढ़िया है और आपका sitting posture भी इसमें एकदम relaxed रहेगा बाकि सामने आपको USD fork suspension मिलेगा और पीछे monoshock suspension मिलेगा और breaking की बात करें तो इसमें आपको dual channel ABS मिलेगा बाकि engine इसमें आपको मिलता है 199.5 cc का single cylinder 4 valve liquid cooled FIDOHC engine जिसका maximum power रहेगा 25 bhp और maximum torque रहेगा 19.3 Nm का बात करें इसकी pricing की तो इसका expected price होगा 1,60,000 X showroom Delhi और आने वाले 2-3 महिनों में हस्क वरना अपनी 200cc की bike को Indian market में launch कर देगी बाकि आप comment करके बताओ कि अगर हस्क वरना 200 launch होती है तो आप लेना पसंद करोगे की नहीं 6th number पर है Yamaha MT-03 दोस्तो इस bike का fanbase एकदम अलग लेवल पर है क्योंकि 300cc में आपको twin cylinder engine मिलता है जिसका मतलब काफी बढ़िया पावर इस bike में आपको देखने को मिलेगी दोस्तो लुक्स इस bike का एक naked segment के हिसाब से काफी premium है और इसके जो tank extensions हैं वो भी इस bike को काफी बढ़ि जैसे कि आपको MT-15 में देखने को मिलता है लेकिन इस bike में LED DRLs का size छोटा और sharp कर दिया है जिससे bike काफी aggressive look देती है और center में आपको projector bulb मिलता है बाकी पीछे आपको LED tail light मिलेगी और 4 indicators इसमें आपको LEDs मिलेंगे बाकी engine इसमें आपको मिलेगा 321 CC का twin cylinder liquid cooled 4 stroke 4 valve DOHC engine जो max power देगा 42 BHP का और maximum torque देगा 30 Nm का बाकी दोस्तों MT-03 के आने से KTM Duke 390 और बजाज Dominar 400 को तगड़ा मुकाबला देखने को मिलेगा और अगर इसकी pricing की बात करें तो इसका expected price है 2,500,000 X showroom Delhi और November end में ये bike showroom dealers तक पहुँच जाएगी बाकी वो लोग comment जरूर करना जो बेसबरी से MT-300 का इंतजार कर रहे हैं 7th number पर है Kawasa की Ninja ZX 250R दोस्तों इस बार Kawasa की 250cc सेगमेंट में काफी बढ़िया bike इंडियन मार्केट में लेकर आ रहा है जिसका looks भीना एकदम धासू है और power भी इसमें आपको 400cc के जैसा देखने को मिलता है दोस्तों full fairing में ये bike आएगी बाकी looks और design इस bike में आपको काफी गजब का देखने को मिलता है पहली नजर में ही ये bike आपको पसंद आ जाएगी सामने आपको LED headlight मिलती है जिसका front design इस bike को एक aggressive feel देता है और पीछे आपको LED tail light मिलती है बाकी instrument console इसमें आपको digital और analog का मिलता है जिसमें analog meter में आपको RPM मिल जाता है और digital meter में आपको speedometer, tachometer जैसे सारे basic features मिल जाते हैं seat comfort भी इस bike का काफी बढ़िया रहेगा rider और pillion seat दोनों ही अच्छी खासी spaceful है तो आप long time ride भी इस bike पर आराम से कर सकते हो suspension की बात करें तो सामने आपको 45 mm USD fork suspension मिलता है और पीछे आपको मिलता है 249.8 CC का 4 cylinder BS6 engine जो max power produce करेगा 51 BHP का और max torque produce करेगा 23 Nm का दोस्तो 51 BHP बहुत जाद पावर होती है एक 250 CC की bike के हिसाब से अगर आप में से किसी ने RS200 चलाई है तो उसमें भी 24 BHP का power मिलता है लेकिन इस bike में वो power double हो जाती है तो जिन लोगों को power पसंद है उनके लिए ये bike perfect रहेगी बात करें इसकी pricing की तो इसका expected price है 3,25,00 एक शोरूम देली और October मन्त में ये bike 100% launch हो जाएगी बाकि आप comment करके बताओ कि आपको कावसा की Ninja ZX 250R का looks कैसा लगता है आठवे नंबर की upcoming bike है Honda CBR 250RR दोस्तो इस bike का look काफी जादा तगड़ा है क्योंकि 250cc segment में आपको कुछी ऐसी fully fed bikes मिलती है जो आपका पैसा अदा कर देती है अभी का जो look है वो काफी जादा पुराना है और अब उसमें इतना मज़ा भी नहीं आता लेकिन इस वाली bike का मिलते हैं और पीछे आपको LED टेल लाइट मिलती है बाकि दोस्तो लुक्स के मामले में ये bike आपको कहीं से कहीं तग निराश नहीं करेगी fully digital instrument console इसमें आपको मिलता है जिसमें आपको सारे basic features तो मिलते ही है लेकिन साथ ही साथ इसमें आपको तीन riding modes भी मिल जाते हैं पहला comfort दूसरे sports और तीसरे sports प्लस तो ऐसे ही कुछ premium features के साथ ये bike इंडियन market में आएगी सामने आपको upside down suspension मिलेगा और पीछे आपको monoshock suspension मिलेगा बात करें breaking की तो इसमें आपको dual channel ABS मिलेगा और इसमें आपको super motor mode मिलेगा जिससे आप ABS को turn off और turn on भी कर सकते हो बाकि engine specs की बात करी जाए तो इसमें आपको मिलता है 249.7 CC का single cylinder 4 valve liquid cooled BS6 engine जो max power produce करता है 37 bhp का और max torque produce करता है 30 newton meter का और इसकी pricing की बात करें तो इसका expected price है 2,4,000 X showroom Delhi और December starting में ये by confirmed Indian market में launch हो जाएगी बाकि दोस्तों आप comment करके बताना कि आपको Honda CBR 250RR का looks कैसा लगा तो उमीद है कि आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको like कर दो, share कर दो और अगर आप channel पर नए आए हो तो उसको भी subscribe कर दो क्योंकि मैं आप logo के रुजाना ऐसी ही वीडियो लात रहता हूं और अगर आपको कुछ doubt है किसी भी bike से related में तो आप मुझे से comment box पर पूछ सकते हैं और दोस्तों यहाँ पर आपको मेरा instagram username show हो रहा होगा तो आप जाओ वहाँ पर ही मुझे जाकर follow करो और अगर आपको वहाँ पर भी कुछ doubt है तो आप मुझे DM कर सकते हो अभी के लिए thanks till then wait for my new upcoming videos